रभी चवान की मौत को लेकर कलवा के सरकारी अस्पताल में बंजारा समाज का अंगामा NCP ने अंदोलन करते हुए टोरंट से की मृतक के परिवार के लिए मुआउजे की मांग मैं रफीक कामदार इंदस्ताणी रिपोर्टर में आपका स्वागत है 16 अगस्त बुधवार सुबो 8 बजे सैनिक नगर परिसर में बिजली के टूटे वे केबल के करेंट की चपेट में आने से मृत हुए रभी चवान किया शव लेने के दोरान पुलिस को उन्हें शांद कर बाहर निकालने में काफी मशक्कत करना पड़ी वहीं इस दोरान यहां पर रास्वधी कॉंग्रेस पार्टी के कलवा मुम्रा के विदान सबाद्यक शमीम खान पुर्वन अगर से वग जफर नुमानी और अन्य कई सारे पदा अधिकारी कारे करता भी पहुँच गए वहीं पर इन्हों ने जमीन पर बैठ कर आंधूलन करना शुरू किया पुलिस ने बाद में इन्हें उठाते वए टोरं के प्रबंदन अधिकारियों से और इन नेताओं तदा मृतक रभी चवान के परिवार से बातचीत करवाई किस तरीके से ये पूरा घटना करम था वो हम आपको दिखा रहे इस आंधूलन को लेकर क्या उनकी मांगे इस पर शमीम खान क्या बोले है और बंजारा समाज के मृतक के लोगों ने क्या जानकारी दिये वो हम आपको बता रहे अंत में आपको बताते चले कि ये खबर बनाने के दोरान हमें कलवा मुम्रा एंसेपी अध्यक शभीम खान ने सूचीत किया कि उनकी बातचीत से और उनके प्रयासों से टोरन कमपणी ने मृतक रवी चवान के परिवार को चार लाख रुपए नकत मुआउजा देने की ब एक इंसान के अंदर कहीं ना कहीं नफरत खेल चुका है आज इसने लोग यहां मुझूद हैं कलवा श्रिवाजी होस्टिलर में हम लोग इसक्त हैं और हम यहां पर तग्रीबन उनकी मौच सुआ साथ बज़े हुई है मामा वह अपने काम पर आ था बीचारा अपने बच्छों के साथ एक भोठी हे खा रखर करके एक जोपड़े में अपने बच्छों के साथ एक रोटी खा निखा गरकेक अफने बच्चोंगो गले मिल करके हा cinnamon काम पर जा रहा था है उसे क्या मालूम था कि मैं जा은गा तो लोट करके नहीं आप वो अपने घर से निकला और रास्ते में वो तार फूटा हुआ पड़ा हुआ था उसका विछारे का पढ़ा वो रभी चोहान साम का वो जगह पे विछारा इंतिकाल हो गया एक हमारा भाई रभी चोहान अपने बच्चों से अपने बेबी से अपने माम हो गया उसके बाद आकर के इस परिवार को यह मामा चीक-चीक के फोन पर कहता है कि भाई हमको इंसाफ नहीं मिल रहा है क्यों इसको इंसाफ दो ठीक है मैं यह मानता हूँ जिदेगी और मौत का देंदार तो अल्ला ताला है उसको मौसी कह रही है कि हजार बाद टूटा है कहीं ना कहीं वो तीन बार वाई टूट गया मैं एक बात यह कहना चाहता हूँ कि जब इनके आग खुलेंगे सुबह के टाइम शे बजे साथ बजे हाथसा होता है शे बजे वहां के भुकामी लोग कंप्लेंड करते हैं तो अकर कि वहां पे तार को जूटा किए निया गया अगर आज पर फोन किया अगर चौटा को जोडा गया होता तो शाइद रभी चोहान का इंतिकाल नहीं होता एक्सपार नहीं होते आप क्या इंधिर कर रहे हो कि उसकी बाडी को डालो ऐमोलेज में और बुलबर्गर लेके लेके जाएंगे लेकिन हमारे पच्छों के इंसाफ के बात लेके जाएंगे मेडम हम आप से कहना चाहते हैं आप बुम्रा कोसा की भी एक सहाफी है मेडम आप पत्रकार हैं हम लोग हमेशा टोरेंट के खिलाव अवांज होते हैं और आज फिर कहना चाहते हैं कि यह सब बंक कर दो उसूली करना यह बिल्म यह प्रानटी मारना हाला भूका नहीं है आद करना सबसे पहले वहां का सुधार करो सबसे पहले सुधार करो अगर आप सुधार नहीं करेंगे तो इस तरीके से और आपके माद्यम से यह शमीम खान अपने तमाम साथियों के साथ इस बात की घोशना करता है अगर मामा को इंसाफ नहीं मिला उस मासूम बच्चों को इंस तो हम यहां से यहां से टोरेंट आफिजिल खुतेंगे और वहां जाके उनको बाहर निकालेंगे और मामा को बिठाएंगे मांग यह है कि एक एक बच्चों को दर्दस लाख यानि 30 लाख का मौज़ा मिलना चाहिए आइसी हम आपके माध्यम से मांग कर दो अगर मामा को इंसाफ नहीं मिलेगा परिवार को इंसाफ नहीं मिलेगा मंदिक साहब तो मैं आपके माध्यम से यह कहना चाहता हूँ कि जिस तरीके से सर टोरेंट किसी एक आरूपी के उपर मुगदमा दर्ज करती है सर आज शमीम खान आप से यह मांग करता है इस सर दफा तीन सो चार के तहट सर टोरेंट के मुगदमा किया जाए और सर मुगदमा दर्ज करने के लिए सर मामा खोदा हैंगे साहब परिवार के लोग आज़ेंगे हमारी मांग यह है साहम की क्योड्येंट के जो लोग हैं उनके साथ मामा को हम इंसाफ की बात करेंगे साहब अगर वो उनको इंसाफ दे बाते हैं खिया तो हमारा कोई नुर्पीस होगा हमारी यही उन्चे पहली मांग है और अगर साहब उसको नहीं करते हैं तो मामा के साथ हम सब लोग चलेंगे साहब पॉलीश जिसन में सर उन पे इंट रहर जाग मुद्बा दर्च किया है सर नमस्कार मंगली वह देखे अपने हैं शमीं खान पहले आले जाने पंदना से कलोग काहें देंजे रैंची मागी है इसकी टीटे गोना दाखर करा देंजे तर मदला तुम्चेक पाठंग दुल्या है सब्सक्राइब करते हैं अब क्या नाम है अपका लेरा नाम सुमनाथ राटोड सुमनाथ सर जो 200 रुपया बार बोरे थे 200 रुपया लग टोरेंट के साथ में क्या मामला है अब करेट लगा था बच्ची इसने छोड़ी बच्य कवाशा अब अब लगया है अब यहा बच्ची को करन लगा बच्ची को करन लगा तो 200 रुपया तो दौरेंट वाले दंग तो जान जले गा वही जान जाजए ते बच्ची को जादा चोट लगी थी उसके प्रिश्क रुट कर्ception कленते हैं में 200 अप भी कि ईक्छ 911 देखे जाए तूरांट के ही बंदे घांके challenge उबंदे का नाम जानते हो अप नाम जानते हो अ इसका नाम जानते हो भी कह तूरा में एक नामने को हमेशा झाल झाल